नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel शिक्षा सखा पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कक्षा सात सामाजिक विज्ञान की हमारा पर्यावरण पा, का पहला पाठ। पाठ का नाम है पर्यावरण। इस वीडियो में हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। मैंने अपने चैनल की प्लेलिस्ट में सब्जेक्ट वाइज लिस्ट डाली हुई है। आप जिस भी सब्जेक्ट के लेसन को देखना चाहते हैं मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर उड़ान, सभी सब्जेक्ट की कार्य पुस्तिका, जीके से संबंधित प्रश्न, निबंध, लेटर आदि डाले हुए हैं। अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। अब हम इस पाठ के प्रश्न अभ्यास करेंगे। पहला प्रश्न है, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क, पारितंत्र क्या है? उत्तर, सभी पेड़ पौधे, जीव जंतु तथा मानव अपने आसपास के पर्यावरण पर आश्रित होते हैं। जीवधारियों के इस आपसी संबंध से पारितंत्र का निर्माण होता है। सरल शब्दों में जीवों तथा उनके पर्यावरण के साथ संबंध को पारितंत्र कहा जाता है। प्रश्न ख, प्राकृतिक पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? उत्तर, प्राकृतिक पर्यावरण भूमि, जल, वायु, पेड़ पौधों तथा जीव जंतुओं के मेल से बनता है। इस प्रकार प्राकृतिक पर्यावरण में जीवीय तथा अजीवीय दोनों तत्व अथवा घटक शामिल हैं। प्रश्न ग, पर्यावरण के प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं? उत्तर, पर्यावरण के प्रमुख घटक प्राकृतिक पर्यावरण, मानव निर्मित पर्यावरण तथा स्वयं मानव। प्रश्न घ, मानव निर्मित पर्यावरण के चार उदाहरण दीजिए। उत्तर, इमारतें, पार्क, पुल, सड़क, उद्योग, स्मारक आदि। प्रश्न ड़, स्थलमंडल क्या है? उत्तर, पृथ्वी की ऊपरी ठोस तथा कठोर परत को स्थलमंडल कहते हैं। यह चट्टानों तथा खनिजों से बना है और मिट्टी की पतली परत से ढका है। प्रश्न छह, जीवीय पर्यावरण के दो प्रमुख घटक क्या हैं? उत्तर, जीवीय पर्यावरण सजीव प्राणियों का संसार है। इसके दो प्रमुख घटक हैं, पादप व जंतु।
प्रश्न छः, जैवमंडल क्या है? उत्तर, पेड़ पौधों तथा जीव जंतु मिलकर जैवमंडल का निर्माण करते हैं। यह पृथ्वी का वह संकीर्ण क्षेत्र है जहाँ स्थल, जल और वायु मिलकर जीवन को संभव बनाते हैं। प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। क, इनमें से कौन सा प्राकृतिक पारितंत्र नहीं है? नंबर एक मरुस्थल, नंबर दो ताल, नंबर तीन वन। इसका सही उत्तर है दो, ताल। प्रश्न ख, इनमें से कौन सा मानवीय पर्यावरण का घटक नहीं है? नंबर एक स्थल, नंबर दो धर्म, नंबर तीन समुदाय। इसका सही उत्तर है स्थल। ग, इनमें से कौन सा मानव निर्मित पर्यावरण है? नंबर एक पहाड़, नंबर दो समुद्र, नंबर तीन सड़क। इसका सही उत्तर है तीसरा सड़क। घ, इनमें से कौन सा पर्यावरण के लिए खतरा है? नंबर एक पादप वृद्धि, नंबर दो जनसंख्या वृद्धि, नंबर तीन फसल वृद्धि। इसका सही उत्तर है दो, जनसंख्या वृद्धि। प्रश्न तीन, निम्नलिखित स्तंभों को मिलाकर सही जोड़े बनाइए। उत्तर क, जैवमंडल वह संकीर्ण क्षेत्र जहां स्थल, जल एवं वायु परस्पर पारस्परिक क्रिया करते हैं। ख, वायुमंडल पृथ्वी को घेरने वाली वायु की चादर। ग, जलमंडल जलीय क्षेत्र। घ, पर्यावरण हमारे आसपास का क्षेत्र। प्रश्न चार, कारण बताइए। प्रश्न क, मानव अपने पर्यावरण में परिवर्तन करता है। उत्तर, मानव अपनी बढ़ती आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पर्यावरण में निम्नलिखित परिवर्तन करता है। नंबर एक, खेती करने तथा रहने के लिए भूमि प्राप्त करने के लिए वनों को काटकर। नंबर दो, नदियों पर बांध बनाकर तथा उनके पानी को नहरों द्वारा शुष्क मरुस्थलों में ले जाकर। नंबर तीन, खनिज प्राप्त करने के लिए खानें खोदकर। नंबर चार, औद्योगिक क्षेत्रों का विकास करके। प्रश्न ख, पौधे एवं जीव जंतु एक दूसरे पर आश्रित हैं। उत्तर, पौधे एवं जीव जंतु एक दूसरे पर आश्रित हैं। इसका कारण यह है कि उन्हें एक दूसरे की बहुत ज़रूरत होती है। पौधे जीव जंतुओं को आश्रय, भोजन तथा सांस लेने के लिए ऑक्सीजन देते हैं। इस प्रकार जीव जंतु कई प्रकार से पौधों के विकास में सहायता करते हैं। अब हम इस पाठ के बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करेंगे। पहला प्रश्न है, पर्यावरण हमें देता है। ए हवा, बी जल, सी भोजन, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी। प्रश्न दो, प्रकृति की देन नहीं है। ए पर्वत, बी बांध, सी नदियाँ, डी प्राणी। इसका सही उत्तर है बी बांध। प्रश्न तीन, मानव निर्मित संसाधन है। ए घर, बी कपड़ा, सी किताब, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है डी उपरोक्त सभी।
प्रश्न चार, पृथ्वी की कठोर ऊपरी परत ठोस पर्पटी कहलाती है। ए प्राकृतिक पर्यावरण, बी मानव निर्मित पर्यावरण, सी स्थलमंडल, डी जैवमंडल। इसका सही उत्तर है सी स्थलमंडल। प्रश्न पाँच, पृथ्वी पर जीव को संभव बनाने वाला कारक है। ए स्थल, बी जल, सी वायु, डी ये सभी। इसका सही उत्तर है डी ये सभी। प्रश्न छः, वस्तु विनिमय पद्धति का अर्थ है ए अदला बदली का व्यापार, बी वस्तुओं का आयात, सी वस्तुओं का निर्यात, डी वस्तुओं का निर्माण। इसका सही उत्तर है ए अदला बदली का व्यवहार। अब हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। पहला प्रश्न है, निर्जीव पदार्थों का संसार कौन सा है? उत्तर, स्थल निर्जीव पदार्थों का उदाहरण है। प्रश्न दो, पर्यावरण के मानवीय घटक कौन कौन से हैं? उत्तर, पर्यावरण के मानवीय घटक हैं एक व्यक्ति, परिवार, समुदाय, धर्म, शैक्षिक, आर्थिक, राजनीतिक स्थिति आदि। प्रश्न तीन, पर्यावरण के प्राकृतिक घटक कौन कौन से हैं? उत्तर, जल, वायु, स्थल तथा सजीव, ये सभी पर्यावरण के प्राकृतिक घटक के उदाहरण हैं। प्रश्न चार, पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति तथा इसका अर्थ स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, पर्यावरण शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द एवायरोनेर या एवायरोनेर से हुई है, जिसका अर्थ है पड़ोस। प्रश्न पाँच, वायुमंडल क्या है? उत्तर है, पृथ्वी के चारों ओर फैली वायु की पतली परत को वायुमंडल कहते हैं। इसे पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल थामे रखता है। प्रश्न छः, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है पाँच जून को। प्रश्न सात, पर्यावरण किसे कहते हैं? उत्तर, पर्यावरण से हमारा अभिप्राय किसी समुदाय, जीव अथवा वस्तु के चारों ओर के वातावरण से है। पर्यावरण सभी जगह एक जैसा नहीं होता, यह भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न होता है। प्रश्न आठ, मानव निर्मित पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? उत्तर, मानव ने अपनी सुख सुविधाओं के लिए भवनों, सड़कों, पुलों, रेल मार्गों, पार्कों आदि अनेक वस्तुओं का निर्माण किया है। इन सभी वस्तुओं के मेल को मानव निर्मित पर्यावरण कहते हैं। प्रश्न नौ, जैवमंडल से क्या अभिप्राय है? उत्तर है, जैवमंडल पृथ्वी का बहुत संकरा परिमंडल है जिसमें जीवन पाया जाता है। यह पेड़ पौधों तथा जीव जंतुओं से मिलकर बना है। प्रश्न दस, जैविक विभिन्नता से क्या अभिप्राय है? उत्तर, पृथ्वी पर सदियों से जीवन का विकास हो रहा है, इसलिए यहाँ अनेक प्रकार की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। प्रजातियों की इसी विभिन्नता को जैविक विभिन्नता कहते हैं। प्रश्न ग्यारह, वस्तु विनिमय पद्धति क्या है? उत्तर, वस्तु विनिमय वस्तुओं की अदला बदली का व्यापार है, इसमें धन का कोई लेन देन नहीं होता।
अब आगे है लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न एक, वायुमंडल जलमंडल किसे कहते हैं? उत्तर, पृथ्वी पर जल के क्षेत्र को जलमंडल कहते हैं। इस जल के विभिन्न स्रोत हैं नदी, झील, समुद्र, महासागर आदि। जलमंडल इन सभी जलाशयों के मेल से बनता है। जलमंडल सभी प्राणियों के लिए अति आवश्यक है। प्रश्न दो, हम प्राकृतिक पर्यावरण का अध्ययन क्यों करते हैं? हम किसी प्रदेश के पेड़ पौधों, जीव जंतुओं तथा मानव जीवन की सही जानकारी प्राप्त करने के लिए प्राकृतिक पर्यावरण का अध्ययन करते हैं। इसका कारण यह है कि जीव जंतु, पेड़ पौधे आदि प्राकृतिक पर्यावरण से ही प्रभावित होते हैं। प्रश्न तीन, जलमंडल से क्या अभिप्राय है? इसका महत्व भी बताओ। उत्तर, पृथ्वी का सत्तर प्रतिशत से भी अधिक भाग जल से घिरा है। इसे जलमंडल कहते हैं। इसका निर्माण नदियों, झीलों, सागरों तथा महासागरों द्वारा होता है। इसका महत्व है, नंबर एक, जल पृथ्वी पर हर प्रकार के जीवन का आधार है। नंबर दो, महासागर हमें भोजन तथा खनिज प्रदान करते हैं। इन खनिजों में खनिज तेल तथा गैस प्रमुख हैं। नंबर तीन, समुद्री जल तटीय भागों की जलवायु को सम बनाए रखता है। तो इसके साथ ही हमारा पाठ एक का अभ्यास का कार्य पूरा हो गया है। अगली वीडियो में मैं आपको पाठ दो, हमारी पृथ्वी के अंदर पाठ के प्रश्न अभ्यास, अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न और बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर करवाऊंगी। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.